सब्सक्राइब तू निशाई इंटर्टेन्मेंट्स फार मोर वीडियो एंड अप्डेट्स इसे कहा जाता है कि ये है क्रिकेट का घर जी हाँ लंडन में हैं हम और मैदान तयार है हम भी हो जाएए तयार कप्तान तयार है कॉल के लिए हैड या टेल किसके फैद्स चुना है कप्तान ने एंड हैड्स इटेस गेंद बाजी के लिए पिछ अच्छी है और टॉस के विजेतां को ये पता अप्तान अपनी टीम के साथ बहुच चुक है मैदान पर सामने की टीम को हलके में आख ना होगी गलती दोनों ही टीम्स है तयार तो बड़ा सा इनको संभल की खेलना होगा और कोशिश करनी होगी आंके तक ये नाबाद है लेक्स पिनर बो थमाई गई है अब केंट फिलर की अच्छी एफ़र और बड़िया थोगी दो दो हाथ करने की मन्शा से आए है मैदान पर दुक्के के साथ किया है आरम डाउन दग्राउंड सीधा शॉर्ट लेकिन कहलाएगा स्कलाउग स्पॉल को रोपना मुश्किली नहीं नामुम्किन है मिरे दोसर करारा स्वीप शॉक बड़िया जच्च मैंक तेज रनिंग बड़िया रंग बड़ो राव बल्ले बाजुन फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोगने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वाला क्रिकेट कोचिंग मैनुवल में अंडरस्टेंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की कति इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्ले बाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ स्पिनर के स्पिनर के स्पिनर के स्पिनर के साथ रोपने की कोशिश पोशिश नाकाम्याब के पूच चाथ साइड में बदलाव केंद बाजी करने का किया है फैसला बल्ले बाज सूपर पूल ये शॉट पैसा वसूर छेरा ये शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैप बहुत ही गौर्वान बित होता लेंथ को अच्छे से पड़ा और पढ़िया शॉट सेलेक्शन मुश्किल से एक देड़ स्टम दिख रही थी उस एंगल से और क्या सटीग निशाना ये निर ने बल्ले बास के पक्ष में हम पायर ने नकार दिया पी तो फील्डर्स में डाला दबाव एक को किया दो में तब दिया बॉल को ध्यान से देख और बढ़िया स्टम का किया एग्जिक्यूशन फील्डर का बढ़िया थ्रो एक टंस टंस के उपर तॉस्टिन के वेरियेशन से टंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास गरारा स्वीप शॉक्ट आउर ना में टाइम बेस्ट नहीं किया बढ़िया रानिंग बिट्वीन दविकेट्स एक्सिल इंग्जिनिक्स हग बढ़े स्पोर का बढ़िये हैं प्रीज पर आए हैं नहीं कि लेक्स किनल को थमाई गई है अब के चीते को बीजे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्लेबास ओवर स्टेपिंग यानि कि होवर में एक्स्ट्रा बॉल नो बॉल इसाइड की है अंपर अच्छा मौका है बल्ले बाजी यूनिट के लिए कुछ रन बटोरने का विक सिंगल पारी की शुरुआत अच्छे अंदाज है नो फ्लाइंग जोन बुशित कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेन गई एक पार फिर हवा में छे रन शौकिंग इंपक्ट रॉकिंग आउ अंपार के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अंपार की तरफ अब ये जुनौती दे रहे हैं अंपार के डिसीजन को और अंपार ने निर्ने बदल दिया है यानि की प्राट्समें सरवाइस बल्लेबास को थोड़ा क्रैम किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की करीबी मामला मिला भागिये का साथ ये गेंद गई है दूर बहुत सो दूर देखर जाएगी छेरा वाव क्या ट्राइव है ये सुरक्षित हाथ है सुरक्षित हाथ है स्पीलडर के कैट और इस दिनिंग की पहली विकेट गेंद बास के नाप अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस गो बाक तो बेसिक्स अपने नाखुनों को बचा के रखें ये थिलर होने वाला है फिल्डर की अची है था और बड़िया थोड़ प्राट्समें चक्मा खा गए है लेकिन अंपायर मुस्ताइद नाट आउट का फैसला वाड़ विगेट आउट काउट काउट कर रहे हैं ये क्या सोच रहे हैं ये कैचिंग प्राक्टिस है क्या महदवपूर विगेट एक महदवपूर समय अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत पड़ी खड़ी हो सकती है कमाल का शॉट और क्या थी खूबसूरत ये डाइने पारी की समापती पर आया ये खूबसूरत शॉट स्टैंस में फील्डर नहीं होते वहीं समंगवा लीजिए क्योंकि मिलेंगे छे मैदान पर नए है जनाब ये पैविलियन से सेट होकर आए है चौके से शुरुआ हेलिकॉप्टर शॉट्स तो हमने बहुत सारे देखे लेकिन ये तो थोड़ा नया वर्जिन है अपडेटेट अब फीलर की अच्छी है फ़र और बढ़िया थोगी यहां तो क्राउड में भी हेलमेट बढ़वाने पड़ेंगे एक और गेद गई है फाइनल काउंट डाउन के सब बल्ला घूमा स्टेडियम जूमा टीम ने जीता मुखावला बहुत ही करीबी मुखावला था ये एक वासा अनफॉर्चुनेट है कि एक टीम को हारना था एक टीम का जीतना तह था जीतने वाली टीम को बढ़ाई लेकिन जो टीम हार गई है जजबा उन्होंने भी कमाल का दिखाया बल्ले के साथ किया जबर्दस प्रहार और बिल्कुल सही है ये मैंनो दो मैच के हग दा